अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बिल्कुल खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको हमेशा सलामत व आबाद रखे, आमीन। जी व्यूअर्स, मैं हूँ FARZANA COOKS AND BAKES से। तो नाज़रीन, आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन ड्रम स्टिक। ये चिकन ड्रम स्टिक मैं बेक करूँगी। इनके ऊपर हम कुछ मसाला जात लगाएंगे, कुछ इसमें वेजिटेबल होंगी। चिकन देख सकते हैं आप, माशाल्लाह से बहुत अच्छे से गल चुका है, बिल्कुल नरम हो चुका है। तो सारा कुछ आपके सामने ही बनाएंगे, आप देखिएगा। शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये वन के जी मेरे पास चिकन ड्रम स्टिक है। इनको मैंने बहुत अच्छे से धो के साफ़ कर लिया है और कपड़े से खुश्क कर लिया है बिल्कुल। अब यहाँ पे रख के इन पे अपनी छुरी से हम कट लगाएंगे दोनों साइडों पे। अच्छे से कट लगाने के बाद फिर हम इसके ऊपर और इंग्रेडिएंट्स लगाएंगे। ये वन के जी है जी। इस तरह से हम कट लगा लेंगे, दोनों साइडों पे लगाएंगे, खूब गहरे करके लगाएंगे ताकि इसमें मसाला बहुत अच्छे से जज्ब हो जाए और हमें अच्छा टेस्ट खाने को मिले। ये देखें जी, ये मैंने पूरे कट लगा लिए इनको। यहाँ पे एक छोटे चॉपर में डाल रही हूँ मैं अदरक एक टुकड़ा, लहसुन है चार पांच, और चंद मिर्चें डाल रही हूँ इसमें, हरी मिर्चें शामिल कर रही हूँ। इनको अच्छे से पीस लेंगे, एक पेस्ट बना लेंगे। ये देखें जी, इस तरह से हमने इसका पेस्ट बना लेना है। अब हम इसको इस बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और वन टीस्पून इसमें जा रहा है सिरका, वन टीस्पून इसमें जाएगा सोया सॉस, हाफ टी स्पून इसमें जा रही है हल्दी, वन टीस्पून नमक, वन टीस्पून इसमें लाल मिर्चें हैं और वन टीस्पून इसमें ज़ीरा, वन टीस्पून ब्लैक पेपर है, वन टीस्पून इसमें ज़ीरा मसाला डाल रही हूँ मैं। अब इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये बहुत ही ज़बरदस्त पेस्ट हो, तैयार हो चुका है। इसमें अब ये चिकन शामिल कर दूंगी मैं। इसको अच्छी तरह से कोट करेंगे और इसको अच्छे से कोट करने के बाद हम तीन से चार घंटे इसको रख देंगे। अच्छे से हमने इसको कोट कर देना है खूब। ये देखें ज़बरदस्त से कोट हो चुका है। इसे अब मैंने रख दिया है, रेस्ट दे लिए है। यहाँ पे कुछ वेजिटेबल हैं, इनको तैयार करते। आलू हैं मेरे पास दो अदद, इनको क्यूब्स बनाएंगे। इस तरह से हमने इनकी कटिंग कर लेनी है।
एक अदर टमाटर है, इसकी भी ऐसे ही कटिंग करेंगे, गोल स्लाइस निकालेंगे इनके। ये देखिए जी इस तरह से। अब ये प्याज है, इसका भी ऐसे ही मैंने स्लाइस बनाने हैं। प्याज भी तकरीबन हो चुका है। ये देखिए जी बिल्कुल गोल शेप में ये है और इक्वल साइज़ है इनका। ये देखें जनाब, जो वेजिटेबल थी हमारे पास इनको हमने तैयार कर लिया है, अच्छे से कटिंग कर ली है। यहाँ पे लेंगे एक बेकिंग डिश, उसमें मैंने ये फॉइल शीट लेनी है अपने बेकिंग डिश से थोड़ी बड़े साइज़ में। इस तरह से किनारे मोड़ लिए हैं उसके, फोल्ड कर लिया है। एक दीवार साइज़ जैसे होता है, एक डिश साइड बना ली मैंने, इसलिए कि इसके जो हम मसाला जात लगाएंगे, जो वेजिटेबल लगाएंगे और चिकन का जो पानी होगा वो बाहर नहीं जाए। इस तरह इसको हमने तैयार कर लिया है। अब इसके अंदर ये वेजिटेबल जो हमने कटिंग की है उनकी सेटिंग कर लेंगे। इस तरह से मैं आलू को इस सेट करती जाऊंगी। दरमियान में हम पहले आलू रखेंगे, फिर हम प्याज को सेट करेंगे। ये देखिए जी ऑनियन प्याज हमारे हो चुके हैं। अब हम टमाटर रख रहे हैं, इनकी भी ऐसे ही सेटिंग करेंगे। ये देखिए हो गई हमारी ये सेटिंग सारी। अब जो ये ड्रम स्टिक मैंने मसाला लगा के रखी हुई थी, इनको इसके ऊपर सेट करेंगे। इस तरह से हम इनको रखते जाएंगे। बहुत ज़बरदस्त इसकी ड्रेसिंग हो चुकी है, बहुत मज़े के मसाले इस पे लगे हुए हैं। जब ये रच जाएगा, इसके अंदर पक जाएंगे तो आपको खाने में बहुत ही मज़ेदार लगेंगे। मैंने इसे पहले ट्राई किया हुआ है घर पे। ये एक अदद फॉइल शीट उसी साइज़ में काट के मैं इसके ऊपर रख रही हूँ ताकि ये पहले पहले चिकन ऊपर से जले नहीं। थोड़ी देर बाद हम इसे उतार देंगे। देखिए जी चिकन हमारा बेक होके आ चुका है। बहुत ज़बरदस्त कलर है, बहुत ही मज़ेदार जायका है इसका। तो बस आप, आप ट्राई कीजिए और मुझे ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं आप अगली रेसिपी में, तब तक के लिए आपसे इजाज़त चाहूँगी। अल्लाह हाफिज़।